दोस्तों, यूँ तो प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारी प्रॉब्लम बनी ही रहती है, जैसे कि आप कंसीव करते हैं उसके बाद से आपको उल्टी का प्रॉब्लम, जी मिचलाने का प्रॉब्लम और साथ ही साथ पेट दर्द और कमर में दर्द, ये सारी प्रॉब्लम्स बनी ही रहती हैं। लेकिन जैसे जैसे आप अपनी पहली तिमाही, दूसरी तिमाही पार करते हैं और भी ज़्यादा बॉडी में चेंजेस आते हैं और और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होना शुरू होता है। तो दोस्तों, एक ऐसी ही प्रॉब्लम है खुजली की प्रॉब्लम। जैसे ही आप अपनी पहली तिमाही पार करके दूसरी तिमाही में जाते हैं, बहुत सारी जो महिलाएं होती हैं उनमें खुजली का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि जो खुजली आखिर उसके कारण क्या है और उसके लिए आप घरेलू क्या उपाय अपना सकते हैं जिससे कि आपको खुजली में राहत मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो नॉर्मली खुजली जो होती है उसमें हार्मोनल चेंजेस आपके अंदर काफ़ी ज़्यादा इस दौरान आने लगते हैं, हार्मोन्स का उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा होने लगता है, उसकी वजह से खुजली की प्रॉब्लम काफ़ी आम हो जाती है। और जैसे जैसे आप अपनी गर्भावस्था के चरम पर पहुँचते हैं, आप दूसरा तिमाही, तीसरी तिमाही में जाते हैं, आपके बच्चे का आकार जो है वो बढ़ने लगता है और आपके पेट का साइज बढ़ने लगता है। उसकी वजह से भी आपके पेट में या फिर आपके टांगों में खुजली की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ ही दोस्तों वजन काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगता है, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम कभी-कभी तो सिर्फ पेट में देखने को मिलती है, जहाँ पर आपका साइज़ जो है पेट का वो बढ़ जाता है, लेकिन कभी-कभी ये प्रॉब्लम आपको टांगों में भी देखने को मिल सकती है और इसके साथ ही साथ कभी-कभी पूरी बॉडी में भी देखने को मिल सकती है। और कभी तो ये खुजली माइल्ड सी होती है, लेकिन कभी-कभी काफ़ी ज़्यादा होने लगती है। तो दोस्तों अगर खुजली आपको हो रही है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, आपको उसका कोई इलाज नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं? तो देखिए, अगर बहुत ज़्यादा आपको खुजली हो रही है जिससे कि घरेलू जो उपाय हैं उनसे भी ये ठीक नहीं आपकी हो पा रही है, तो ऐसे में आपको डॉक्टर से कंसर्न करना चाहिए। लेकिन अगर खुजली अभी शुरू हुई है और आप इसका उपाय चाहते हैं तो इसके लिए बहुत ही ईजी उपाय हैं जिनके लिए आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ये आपको आपके घर पर ही मिल जाएंगे। जैसे कि खुजली वाली जगह पर जो है वहाँ पर आप ठंडे पानी का सेक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ठंडे पानी के सेक से भी खुजली में काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। या फिर आप बर्फ़ को लेकर किसी कपड़े में उसे बांधकर उससे भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, खुजली के साथ साथ वहाँ पर रेडनेस भी होने लगी है, तो आप नींबू के रस का प्रयोग कर सकते हैं। आप उस पोर्शन पर नींबू का रस लगा सकते हैं, उससे भी खुजली में काफ़ी आराम मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों एलोवेरा तो हम सबके घर में आजकल बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल रहता है, तो आप एलोवेरा का जो जेल है उसे निकाल कर उस पोर्शन पर लगाइए। एक बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन होता है आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करने का, तो ये वहाँ पर काफ़ी अच्छे से उसे मॉइस्चराइज करेगा और खुजली की प्रॉब्लम से आपको आराम दिलाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपने ये सारे उपाय अपना लिए हैं और आपकी पूरी बॉडी में बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है और नहीं ठीक हो पा रही है, तो एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, आप नारियल का तेल यूज़ कीजिए। आप पूरी बॉडी में नारियल के तेल से मसाज कीजिए, उससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी आपको खुजली से आराम दिलाने में। और साथ ही साथ आपकी बॉडी में अगर इन्फ्लामेशन हो गया, रेडनेस हो गया खुजली की वजह से, तो ये उसे भी कम करने में काफ़ी हेल्प करता है।
और खुजली करने की वजह से जो निशान पड़ जाते हैं ये उनसे भी आपको बचाता है, ये निशान नहीं पड़ने देता। तो बहुत अच्छा ऑप्शन होता है कि आप नारियल का तेल का यूज़ करिए। और नारियल का तेल जो है वो आपकी बॉडी को हाइड्रेट भी रखेगा, ड्राई भी नहीं होने देगा। दोस्तों अंत में मैं आपको एक बात और बता देती हूँ, खुजली का एक कारण पानी की कमी होना भी होता है बॉडी में। तो प्रेगनेंसी के दौरान वैसे भी पानी की कमी काफ़ी ज़्यादा रहती है बॉडी में, तो आपको इस दौरान अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रेट करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। कोशिश कीजिए आप अपनी डेली रूटीन में फ्रूट्स को शामिल करिए और नारियल पानी का आप जितना ज़्यादा हो सके सेवन करिए। आप नींबू पानी का सेवन भी इसमें कर सकते हैं, तो ये भी आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखेगा और आपके अंदर जो खुजली का ये प्रॉब्लम है इससे आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा, इन्फॉर्मेटिव होगा और इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और दोस्तों प्रेगनेंसी से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा और वीडियो कैसी लगी ये भी आप मुझे कमेंट करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगी। मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy and thanks for watching my videos. Bye bye.